बागी 3 में टाइगर श्रॉप हॉलिवुड फिल्म मैट्रिक्स का आइकॉनिक एक्शन सीन कैसे रीक्रियेट कर रहे हैं और क्या है बागी 3 में टाइगर श्रॉप का ग्याटब बागी 3 में ये तो लाजमी है कि इस बार एक्शन का स्तर पिछले दो भाग से अधिक होने वाला है इसी से जुड़ा एक और वीडियो सामने आया है जहांबा टाइगर हॉलिवुड फिल्म मैक्ट्रिक्स के आइकॉनिक सीन को रीक्रियेट कर रहे हैं इसमें वो काफी शांदार आक्शन करते हुए नजर आ रहे हैं इस वीडियो में टाइगर एक आदमी से लड़ते हुए दिखाई दे रहे हैं इस सीन को रीक्रियेट करने दे रहे हैं उनके इस वीडियो को काफी जादा पसंद भी किया जा रहा है यहां पर वो मून वॉक के साथ माइकल जैक्शन के सभी डांस मूब्स को भी कॉपी कर रहे हैं आपको बता दे एहमद खान के निर्देशन में बन रही बागी 3 में टाइगर एक बार फिर श्रदा खंडे भी मुख्यम भूमी का में नजर आएगी बागी 3 को साजित नाडिया वाला प्रेड्यूस कर रहे हैं स्टन कोरियोग्राफ मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक बागी और बागी 2 फिल्म टाइगर के आक्शन के लिए पहचानी चाती है टाइगर इस बार बागी 3 से अपने ही रिकॉर्ड को दोड़ते दिखाए देंगे आपको जानकर हारानी होगी टाइगर खुद अपने स्टन कोरियोग्राफ करने वाले हैं फिल्म फेर की रिपोर्ट की मताबिक टाइगर अपने लिए कुछ स्पेशल स्टन कोरियोग्राफ करने वाले हैं खुद एक इ ट्राइगर ने बागी 3 के जानकारी देते हुए कहा कि फिल्म की पूरी टीम बागी 3 को विश्वेस्तर पर आक्शन देने के लिए काम कर रही है। वो अपनी बात पर जोर देते हुए कहते हैं कि मैं फिल्म के बारे में जादा कुछ नहीं कह सकता लेकिन इस बार ऐसा कुछ होगा जो कभी नहीं देखा गया होगा। वो ट्राइगर के आक्शन सीन्स भरी भागी 3 का कितना इंतसार है हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं। इसी तरह के दूसरे वीडियो के लिए सब्सक्राइब कर ले हमारे चानल बॉलिग्राज स्टूडियो को।